नमस्कार दोस्तों, one second, welcome back to my another video, मेरा नाम विक्रम और आप देख रहे हैं Indian Hoteliers ये वीडियो होने वाली है कुछ खास, because आज हम बात करने वाले हैं wines के बारे में कि wines होते कितने परकार के, इसके classification कौन को, क्या क्या होती है तो इस वीडियो को आगे बढ़ाएं से पहले, वीडियो को कर दीजिए, लाइक और वीडियो को पुरा देखिएगा, चैनल को सच्क्राइब परना मत भूलिएगा चलिए दोस्तों, बिना किसी देरी के वीडियो को शुरू करते हैं Types of wine या फिर how many types of wine यह question आपने बहुत बार सुना होगा, आपके colleagues दोरा, आपके seniors दोरा, आपके interview time पे या फिर आपका briefing के time पे तो इस question को आगे बढ़ाते हैं और हम जानते हैं कि आज कि आपके wines होते कितने परकार की हैं हमारे पास जो wines हैं, वो हैं total 3 फरकार की, जिसने पहला number 1 आता है आपका table wine या फिर steel wine, जिसको कि हम steel wine भी बोलते हैं and number 2 आता है आपका sparking wine, और number 3 आता है आपका digit wine या फिर fortified wine तो हम जानते हैं अब इसको फिर फासर डीपली जान लेते हैं कि टेबल्स वाइन में आपकी कौन-कौन सी wine आती है tables wine में आती है आपकी red wine white wine and आती है 3rd number rose wine इनका volume percentage कितना होता है, इनका volume percentage होता है, एलकॉहल का volume percentage होता है आप हम भात देन 2 कि जो हमारी wine है sparking wine या दूसरी वासा में बोले हम इसको carbonated wine इसका volume percentage होता है थोड़ा सा high 14 to 22% इसका alcohol volume percentage होता है इसको carbonated wine क्यों बोला जाता है? Because इसको fermentation के विज़िसे बनाया जाता है तो इसमें carbon dioxide होता है carbon dioxide CO2 में मिला होता है इसलिए इसको carbonated wine भी बोला जाता है यह आपके तीन flavor में अभी उपलब्द है market में red, rose और आपकी white में तीनो flavor में यह आपको आसानी से मिल जाएंगी market में और यह minorally sweet taste होता है इनका ठीक है? हम बात कर लेता हमारी third number के wines के बारे में fortified wine और desert wine के fortified wines यह होती है इसमें आपकी fortified wines में कौन कौन चीप वाइन आजाती है? सेरी, port और मदीरा और मौर्सला यह आपकी आजाती है fortified wines और इनका volume percentage केतना होता है? 17 to 22% यह हो गई आपकी fortified wines और desert wine की बात करे हम इंडिया में जैसे normally बहुत से लोग खाना खाने के बाद desert खाते हैं या फिर ice cream खाते हैं कुछ भी sweet खाते हैं तो mostly five star luxury में जहां पर बहुती रहीस बोले हम या फिर बहुती top standard even family से ब्लॉंग करते हैं वो लोग आते हैं तो वो पीते हैं wine खाना खाने के बाद उसको बला आजाता है डेजर्ट यह डेजट वाइन कोई भी खाना खाने के बाद ही पीआ जाता है को king मत ऐसे कोड गलास का वाइन चल्ट गूग कूँने प्रक्रार की है और category of wine में आपकी कौन-कौनसी कि वाइन में कौनका कितना एलकॉहल परसेंटेज्ट होता है ये सिखा आइप वीडियो आपको पशंदाया होगा तो वीडियो पसंदाया तो लाइक करना मद भूलिएगा लाइक कर दीजे सामने बटन है और चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए और इस वीडियो को अपने होटिलियर दोस्तों के साथ सेर जरूर कर दीजिए कि उनको भी थोड़ सा हेल्प हो जाए और मुझे भी थोड़ी से हेल्प हो जाए दोस्तों की जो वीडियो को पुरा देखने के लिए मिलता हूं नेक्स वीडियो में और हस ते रही है मुस्कुवा ते रही है और हॉस्पिटाली ली लाइफ को ना इंजॉई कीजिए फूल मेरी तरह है